हेलो गाइस, आज हम लोग कल के क्लास में जो 10 क्वेश्चन देखे थे उसके आगे के क्वेश्चंस को देखते हैं। वैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम्स में आते ही हैं, और मैं जो लेके चल रहा हूँ एकदम जीरो लेवल से लेकर टॉप लेवल तक जा रहा हूँ। उसके बाद भी किन्हीं को दिक्कत हो तो मेरे बाकी आ, वीडियो वाले लिस्ट में जा कर के उन टॉपिक्स को आप देख सकते हो। और क्लास में, यानी अभी जो मेरा क्लास है, इस क्लास में कॉपी और पेन लेकर के बैठेंगे और जवाब देने की कोशिश करेंगे। आपको जैसे ही स्क्रीन पे क्वेश्चन नज़र आए, आपका पहला काम जल्दी से सॉल्व करो और मेरे आंसर देने से पहले उसका आंसर बना करके रखो, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो तो आप पूछ सकते हो। मान लिया लाइव में नहीं पूछ पाओगे तो जिस टाइप के क्वेश्चन में आपको दिक्कत हो रहा है आप कमेंट बॉक्स में जा करके वो हाँ ये लिखना। दूसरा, अच्छा लगे तो शेयर भी करना, केवल कमेंट लाइक तो लोग करते ही हैं, अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के बीच ग्रुप्स में उसको शेयर करोगे, जिससे आपके TEACHER को का मनोबल जो है वो हाई रहेगा, उनको लगेगा कि नहीं हमको और भी अच्छा कलेक्शन करके पढ़ाना चाहिए, ठीक है। और जॉब तो मिलेगा ही, मेरा पढ़ाने का ढंग वैसा होगा कि आप बेरोजगार नहीं रहेंगे, फिर कभी आगे वो चीज़ भी मैं बतलाऊंगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11। कल तो 10 तक देखा था, आज 11 देखते हैं। दो संख्याओं का HCF 8 है, निम्न में से कौन कभी भी उनका LCM नहीं हो सकता। तो मैंने क्या बताया था कि HCF वो नंबर है जिससे संख्या कटेगी, संख्या का योग कटेगा, संख्याओं का अंतर कटेगा, संख्याओं का LCM कटेगा और उन सब का गुणज भी कटेगा। क्लियर है? तो यहां कह रहा है HCF 8 है, कौन सा कभी भी उनका LCM नहीं हो सकता। तो जो 8 से नहीं कटेगा LCM नहीं हो सकता, अगर कट गया तो LCM हो सकता है। यानी सेकेंडों में जवाब, अगर CONCEPT हमारा समझा हुआ है ना तो एकदम पढ़े और एक सेकेंड में जवाब। जैसे 8 से 24 कट रहा है तो ये LCM हो सकता है। 8 से 48, 8 6 48 कट रहा है तो ये भी हो सकता है। 8 से 56 कट रहा है ये भी हो सकता है, लेकिन 8 से 60 नहीं कटेगा, इसलिए यह LCM नहीं हो सकता है। तो क्वेश्चन क्या पूछा था कि कौन LCM नहीं हो सकता। कितना इजी है ना, मजा आ रहा है क्वेश्चन में, और बोलते भी रहो, लगे कि हाँ सर सुन रहे हैं, या जब मजा आ रहा है, अच्छा लग रहा है तो उस समय कमेंट कर दो, सामने तो आपका है, मैं कमेंट तो देख रहा हूं। क्लियर? अगला क्वेश्चन ये ध्यान से देखेंगे।
तीन अंकों की दो संख्याओं का HCF उनतीस और LCM इकतालीस सैंतालीस है, संख्याओं का योग क्या है? HCF मालूम है, LCM भी मालूम है और कह रहा है क्या, संख्याओं का योग। मैंने ये भी कॉन्सेप्ट देखा था कि अगर कहीं पे HCF है और LCM भी है तो क्या निकलेगा, x इंटू वाई। क्या निकलेगा, x इंटू वाई। और ये xy क्या होता है, तो ये xy होता है LCM बटा HCF, LCM by HCF। और x और y क्या होगा, को प्राइम होगा। तो LCM कितना है यहाँ, four one four seven by twenty nine. इससे ये कटेगा उनतीस इकाई उनतीस, एक, एक सौ तैंतालीस बार में, इससे इसको काट देंगे, एक सौ तैंतालीस बार में कटेगा। एक सौ तैंतालीस यानी x और y का को गुना करने पर एक सौ तैंतालीस आएगा। तो देखिए x का मान x into Y one forty three आ रहा है, तो कौन कौन सा पेयर हो सकता है, ग्यारह गुना तेरह, ग्यारह गुना तेरह एक सौ तैंतालीस। तो पहली संख्या, आप क्वेश्चन क्या कह रहा है, संख्याओं का योग बताना है, संख्याओं का योग बताना है। तो ये तो पहला संख्या होता है ग्यारह एक्स, दूसरा तेरह वाई। तो हम लोग डायरेक्ट इस क्वेश्चन को ऐसे, सॉरी ये तो x का मान है और ये y का मान है, तो पहला होगा ग्यारह गुना H C F, H C F कितना है ट्वेंटी नाइन, और प्लस दूसरा होता तेरह गुना ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन कॉमन ही लेकर चले तो ग्यारह प्लस तेरह यानी ट्वेंटी नाइन इंटू चौबीस, चार नवा छत्तीस, नौ दूना अठारह, आठ छब्बीस, तीन उनचालीस, उनतीस, और दो दूना चार दो छः, छः सौ छियानवे, ऑप्शन बी। अच्छे से देखेंगे क्या कह रहा था कि HCF उनतीस है और LCM मालूम है, LCM को HCF से भाग दे दो। LCM को जब HCF से भाग दिया 143 बार में कट गया, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि एक्स वाई और एक्स और वाई क्या है, को प्राइम है, तो को प्राइम है तो एक, एक ग्यारह और एक तेरह। क्वेश्चन क्या कह रहा है, दोनों संख्याओं का योग बताओ। तो दोनों का योग कैसे निकलेगा, तो दोनों को देखो, पहली संख्या तो होगा ग्यारह गुना HCF, दूसरा तेरह गुना HCF। तो हम लोग देखो उनतीस को कॉमन ले लें, ग्यारह जोड़ तेरह यानी उनतीस गुना चौबीस, छः सौ छियानवे। हम लोग का लेवल अच्छा होता जाएगा, CHSL GD तक एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा आपका GD का क्वेश्चन हो, MTS का क्वेश्चन हो, NTPC का क्वेश्चन हो, ठीक है। तो ये देखा, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन में आने से पहले देखें कि HCF और LCM कैसे फाइंड करते हैं। HCF and LCM, पहला मेथड देखते हैं division method. Division method, division method का यूज, जैसे 12, 18, 24, 36, इसका मान लो HCF भी निकालना है और LCM भी निकालना है, तो इधर हम लोग HCF निकाल लेते हैं। 2 से भाग लगेगा, 2 से 6, 2 से 9, 2 से 12, 2 से 18, फिर 2 से 3, 9, 2 छक 12, 2 नवा 18, फिर 3 से तीन इकाई तीन, तीन तिहाई नौ, तीन दूना छः, तीन तिहाई नौ। LCM क्या कहता है कि किसी भी दो में भाग लगना चाहिए, किसी भी दो नंबर में जिस नंबर से भाग लगेगा आपको भाग देना है। तो 3 से फिर लग रहा है, तीन इकाई तीन, दो, तीन इकाई तीन, यानी LCM हो गया 2 गुना 2 गुना 3 गुना 3 गुना 2, दो दूना चार, दूना बारह, तिया छत्तीस, छत्तीस तिया एक सौ आठ। तो LCM हो गया 108। ये टेक्निक आप सभी को पता होगा, फिर भी हम लोगों ने देखा। और आगे देखते हैं HCF कैसे निकालेंगे इसी का। HCF तो 12, 18, 24, 36, तो इसको किससे भाग दें? तो अब देखो HCF में क्या होता है और LCM में क्या होता है। HCF में सब कटना चाहिए, उस नंबर से आप भाग दोगे जिससे सब कटे। तो बताओ 2 से भाग देंगे कि नहीं देंगे? देंगे। दो छक बारह, दो नमा अठारह, दो से ये बारह, दो से ये अठारह। अब फिर देखेंगे क्या 2 से भाग लगेगा, तो 6 और 12 तो कट रहा है, 18 कट रहा है, लेकिन 9 नहीं कट रहा है। हम लोग क्या जानते हैं कि डिवीजन मेथड में इससे सारे को कटना चाहिए, अगर सब नहीं कट रहा है तो 2 से भाग नहीं देंगे। तो देखते 3 से, 3 से ये 2 बार में, ये 3 बार में, ये सब कटेगा। तो 3 दूना छः, तीन तिहाई नौ, तीन चौका बारह, तीन छक अठारह। फिर देखते हैं क्या किसी नंबर से सब कटेगा, तो 2 है, 3 है, किसी से नहीं कटेगा। कोई भी एक नंबर जिससे सब कटे ऐसा नहीं होगा। तो HCF बराबर LCM में सबका गुणनफल होता है, लेकिन HCF में भाजकों का गुणनफल होता है। क्या होता है? भाजकों का गुणनफल, यानी बहुत सारी संख्या रहे ना तो हम लोग डायरेक्ट ऐसे निकाल सकते हैं HCF। तो भाजक कौन कौन है, एक दो है, एक तीन है, यानी आंसर कितना, छः। समझ में आ रहा है? एक दो है और दूसरा तीन है, तो दोनों को इसको नहीं लेंगे, HCF निकालना है तो केवल इनको लेंगे, LCM निकालना है तो इन सबको लेंगे। दोनों में डिफरेंस समझ में आया? HCF कॉमन फैक्टर से सब कटे, सब कटेगा तब HCF, और सबको काटना है यानी काटने वाला, सबको काटने वाला, यानी वह चाकू जो सबको काट दे, वो नाइफ जो सबको काटे, डिवाइड करे, उसको क्या बोलेंगे, HCF। और वो जो किसी, जो सबसे कटे तो LCM, ये 12 से भी कटेगा, 18 से भी कटेगा, 24 से भी कटेगा, 36 से भी कटेगा, और इसमें इस 6 से 12 भी कटेगा, छह तीन अठारह भी कटेगा, 6 से 24 भी कटेगा, ये 36 भी। तो ये हमारा डिवीजन मेथड हुआ। बहुत सारी संख्या हो, अगर HCF पूछे तो इस मेथड से निकालेंगे, इजी है। क्लियर है? पहले तो सारा मेथड जानना जरूरी है। अगला देखते हैं prime factorisation method. Prime factorisation method, सब ध्यान से देखना, ये ऐसे क्वेश्चन आता है एग्जाम में, जिस ढंग से आता है मैं उस ढंग से बता रहा हूं। तो क्या रहेगा, मान लो दो का पावर तीन, तीन का पावर चार, पाँच का पावर दो, सात का पावर, या इतना ही रखें। फिर देखें सेकेंड, तीन का पावर तीन, चार का, पाँच का पावर दो, चार नहीं होगा, प्राइम फैक्टर रहता है। उसके बाद सात का पावर तीन, या थर्ड लें, दो का पावर चार, तीन का पावर तीन, पाँच का पावर तीन। अगर क्वेश्चन कहता है इनका HCF बताओ, HCF बताना है, HCF मतलब सभी में कॉमन हो, जो सभी में होगा यानी जिससे सब कटे, ये भी कट जाए, ये भी कट जाए, ये भी कट जाए, तीनों में कॉमन होगा वो HCF। तो देखें दो का पावर तीन यहाँ है लेकिन इसमें दो नहीं है तो दो नहीं लेंगे। क्लियर, दो नहीं लेंगे। अब क्यों नहीं लेंगे, इसमें दो नहीं है। तो तीन वाला देखें, यहाँ तीन चार है और तीन का पावर तीन है, यहाँ तीन का पावर तीन है, यानी HCF जब निकालेंगे तो तीनों में सबसे छोटा पावर कौन हुआ, तीन। तब न जाकर के तीन से, अब देखो इस तीन से ये भी कटेगा, ये भी कटेगा, चार वाला भी कटेगा, मतलब चार बार है, चार मत काटने लगना, तीन जो है वो चार बार है, तो तीन का पावर तीन, दो तो होगा नहीं। पांच देखो क्या तीनों में है, पांच का पावर दो, पांच का पावर दो, पांच का पावर तीन, जी हाँ सब में है।
पांच का पावर तीन बड़ा पावर नहीं लेते हैं, छोटा पावर, क्योंकि पांच का पावर तीन से ये नहीं कटता, ये नहीं कटता। तो हम लोग को एचसीएफ निकालना है जिससे सब कटे, तो पांच का पावर दो होगा। क्लियर है? अब यानी ये आपका क्या हो गया, एचसीएफ। अगर क्वेश्चन कर रहा है नहीं एलसीएम बताओ, क्या कर रहा है, एलसीएम बताओ, कैसे निकालें एलसीएम? वो नंबर है जिसमें सब आ जाए, ठीक है, सब ए वाला भी सब फैक्टर हो, बी वाला भी हो, सी वाला भी हो, डी है तो डी वाला भी हो, सभी का फैक्टर उसमें हो, यानी बड़ा से बराबर। जैसे देखो दो यहां है, यहां नहीं है तो भी नहीं है, इससे भी तो कटना है ना। यहाँ दो का पावर तीन, दो का पावर चार, तो दो तो लेंगे ही और पावर चार लेंगे। अब सोचो इससे भी कट गया, इससे भी कट गया, इससे भी कट गया, इससे काटने का जरूरत ही नहीं पड़ा क्योंकि नहीं। अब तीन, तीन इसमें है चार बार, इसमें तीन बार, इसमें तीन बार, बड़ा से बड़ा पावर लेते हैं तीन चार बार। पांच यहाँ दो बार है, यहाँ दो बार है, यहाँ तीन बार है, बड़ा से बड़ा पावर पांच तीन बार। और कुछ खोजो सब में, कोई और है जो छूट रहा है? जी हाँ सात, और वो भी तीन बार, तो वो भी ले लेंगे। तो ये आपका एलसीएम हो गया। अब देखेंगे क्या ये सब है, तो हाँ दो तीन बार है, हम चार बार लिए, तीन चार बार है ले लिए, पांच दो बार आ गया। इसका सब फैक्टर आ रहा है, तीन का पावर तीन है इसमें, पांच का पावर दो इसमें है, सात का पावर तीन गौर करो ये भी है, दो का पावर चार है, तीन का पावर तीन है, पांच का पावर तीन है। यानी अगर एलसीएम पूछा तो ये हो गया। ऐसे ही एक क्वेश्चन और देखते हैं, तीन का पावर दो, पांच का पावर तीन, या दो का पावर चार, तीन का पावर पांच, सात का पावर दो, या तीसरा पांच का पावर तीन, तीन का पावर चार, सात का पावर एक। मान लो ये है, और क्वेश्चन कर रहा है एचसीएफ बताओ और एलसीएम भी बताओ। तो पहले हम लोग यहाँ पे एचसीएफ निकालते हैं। क्या निकालते हैं? एचसीएफ। एचसीएफ क्या होगा? जो सभी में कॉमन होगा। तो कौन सा है जो सब में कॉमन है? अब देखिए तीन यहाँ है, यहाँ, यहाँ, यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो तीन तो लेंगे, लेकिन वो पावर जिससे ये भी कट जाए, ये भी कट जाए, ये भी कट जाए, यानी एचसीएफ में छोटा पावर लेते हैं, तो तीन का पावर दो अगर लेते हैं तो इस ये भी कट जाएगा, पांच में तो तीन दो बार है ही, ये भी कट जाएगा। अब देखो क्या पांच होगा, पांच यहाँ है, इसमें नहीं है, पांच इसमें है, सब में नहीं है, तो सात इसमें है, इसमें है, इसमें नहीं है। हमको तो वो लेना है ना जो सब में हो, यानी एचसीएफ हो गया तीन का पावर दो, यानी आंसर नौ।
और एलसीएम अगर निकालना होता तो क्या करते? एलसीएम। और भी याद रखना, बीच में और सारे टेक्निक्स ट्रिक्स हम लोग देखते रहेंगे, कैसे फास्ट HCF निकाले, कैसे फास्ट एलसीएम निकाले। क्लास छोड़ के कहीं जाएंगे नहीं, चाय मत पीने लगना, चाय पीने का प्लान हो तो मेरे को भी पिलाना, समझ गए? अरे यस सर तो बोलो, लिखो कमेंट में यस सर, तब तो समझेंगे कि हाँ आप लोग मेरे साथ हो, ठीक है। तो एलसीएम क्या होगा? तो एलसीएम जो किसी में भी हो, इनफैक्ट किसी में भी हो, बड़ा से बड़ा पावर जो किसी में भी हो। अब बताओ तीन, तो तीन इसमें है, तो तीन का बड़ा से बड़ा और क्या पावर दो है, पावर पांच है, पावर चार है, पावर पांच, दो, दो यहां है, चार बार इसमें नहीं है, कोई मतलब नहीं है, किसी में भी हो और बड़ा से बड़ा पावर किसी में भी हो, बड़ा से बड़ा पावर एलसीएम लिख दें क्या? किसी में भी हो, बड़ा से बड़ा पावर, किसी में भी हो, बड़ा से बड़ा पावर क्या होगा? ये एलसीएम। सब में हो, सब में हो, छोटा से छोटा पावर, छोटा से छोटा पावर, सब में हो छोटा से छोटा पावर, ये क्या हुआ? HCF. तो ये हम लोग देख रहे थे, अभी तीन का पावर पांच कंप्लीट नहीं हुआ जी, तीन तो ले ही लिए, पांच भी, पांच नहीं लिए, दो लिए, पांच यहाँ तीन बार है, यहाँ नहीं है, यहाँ तीन बार है, यानी पांच तीन बार, सात भी कहीं कहीं नजर आ गया, यहाँ दो बार, यहाँ एक बार, यानी सात भी लेंगे, और पावर बड़ा से बड़ा पावर। तो ऐसे प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड में जब कभी भी पूछेगा तो एकदम लिख दिए, अच्छे से इसको नोट कर लेना, कॉपी में नोट करते चलो, किसी में भी हो बड़ा से बड़ा पावर एलसीएम होगा, किसी में भी हो छोटा से छोटा पावर HCF होगा, किसी में भी नहीं, सब में हो, ये सब में हो, this must be common. Clear, समझ में आ रहा है? शेयर ठोकते रहिए, लाइक शेयर।
आगे कुछ क्वेश्चंस में वो टाइप भी देखेंगे कि कैसे और भी एचसीएफ फास्ट होगा, यानी डिफरेंस मेथड, कहीं जाएंगे नहीं, डिवीजन मेथड, और एक होता है कंटिन्यूड डिवीजन मेथड। देख ले, continued, continued division method. Continued division method से क्या निकालेंगे? एचसीएफ। क्या निकालेंगे? एचसीएफ। मान लो 48 है और 120 है और मान लो 248 है। एक मेथड क्या दो मेथड बता चुके हैं कि एक डिवीजन मेथड और एक बताया प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। अब हम लोग देखते हैं कंटिन्यूड डिवीजन मेथड कैसे बनाएंगे। तो किसी भी दो को ले लेंगे, 48 से 120 को भाग देना है। 48 दूना छियानवे, 10 से 6 घटा 4, 11 से 9 2। अब 48 इधर आ गया, 24 दूना 48 कट गया, यानी इन दोनों का एचसीएफ क्या हुआ? 24। क्या हो गया? 24। अब इन दोनों का जो एचसीएफ हुआ और उस अगले वाले को एक साथ 24 इकाई 24, ठीक है, मान लो ये फिर 10 होगा, नहीं भाग लगा, 8, ये 24 यहाँ आ गया, 8 दिया 24 कट गया, कितना आया? 8। यानी सभी का, सभी का एचसीएफ क्या होगा? 8 होगा। सभी का एचसीएफ क्या होगा? 8 होगा। एक मेथड और बहुत अच्छा मेथड है, अभी मैं नहीं बता रहा हूं, क्वेश्चन में बताऊंगा, ध्यान रखना। पढ़िए, दो संख्याओं का एलसीएम उनके एचसीएफ का 12 गुना है। एलसीएम एचसीएफ का 12 गुना है, तो अगर एचसीएफ का, एचसीएफ को हम लोग एक्स ले लें, ध्यान से देखना, एलसीएम 12x होगा क्या?
अगर वो x है तो क्या ये बारह एक्स होगा? होगा। और दोनों का योग 403 है तो x प्लस बारह एक्स यानी तेरह एक्स बराबर चार सौ तीन, तो x बराबर चार सौ तीन बट्टा तेरह, तेरह तिया उनचालीस, तेरह इकाई तेरह, तेरह तिया उनचालीस, तेरह इकाई तेरह, इकतीस बार में कट गया। यानी एच सी एफ क्या हुआ? एच सी एफ ये हो गया इकतीस और ये हो गया बारह गुना इकतीस। अच्छे से समझेंगे। एच सी एफ माना एक्स, एल सी एम हो गया बारह गुना है ट्वेल्व एक्स, दोनों का योग चार सौ तीन है, लिख दिया, एक्स आ गया थर्टी वन। अब एच सी एफ थर्टी वन और एल सी एम बारह गुना थर्टी वन, इसके आगे क्या करना है? तो हम लोग क्या जानते हैं कि H C F into L C M बराबर first number, first number into second number जानते हैं। तो यानी इकतीस गुना बारह गुना इकतीस बराबर पहली संख्या क्या है क्वेश्चन में, एक संख्या 93 है, 93 इंटू दूसरी संख्या मान लो y बन गया। क्वेश्चन कितना अच्छे से करा था कि एच सी एफ का बारह गुना कौन है, एल सी एम है। हम लोग आगे वैसे देखें तो बन गया। अब बताओ इकतीस से ये कटेगा क्या, इकतीस से ये तीन बार में, और तीन से ये कटेगा क्या, चार बार में। गुना करने में समय मत बर्बाद करना, लास्ट स्टेप में गुना किया जाता है। अब बताओ चार एक चार, चार तिया बारह, एक सौ चौबीस, यानी आंसर ये है। क्लियर है? किन्हीं को प्रॉब्लम? सोचो टाइप करना पड़ता है हमको, पीपीटी बनाना पड़ता है, फिर क्वेश्चन देना पड़ता है, और आपके लिए जब हम एक्स्ट्रा टाइम निकाल सकते हैं तो आप भी छोटा-छोटा काम है आपका कि हम एक अच्छे से पढ़ें, उसको शेयर करें, उस पर लाइक करें, कमेंट करें, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा ये काम करना है, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के बीच में इसको सर्कुलेट करना है, क्योंकि हम लोगों का एनर्जी लेवल वही होता है जो देखते हैं। ऐसा ना हो कि एनर्जी लेवल डाउन होने लगे। ये आपके हाथ में है और आपका रिजल्ट हम लोगों के हाथ में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
पढ़िए और बनाने का कोशिश भी करते रहिए। पढ़ने के साथ कोशिश करेंगे कि आपसे बन जाए। दो संख्याओं का एचसीएफ मालूम है, एलसीएम के दो गुणनखंड मालूम है, तेरह और चौदह। हम लोग क्या जानते हैं कि एलसीएम बराबर एलसीएम बराबर एचसीएफ तो होगा ही इंटू उसका गुणनखंड, अदर गुणनखंड, अदर गुणनखंड। मतलब पहली संख्या होगी, संख्याओं का एचसीएफ मालूम है, एलसीएम के अन्य दो गुणनखंड, तो एक संख्या एलसीएम का अब एक होगा तेईस गुना तेरह। क्वेश्चन क्या करा, दोनों में से बड़ी संख्या बताओ, तो छोटी संख्या तेईस गुना तेरह और बड़ी संख्या तेईस गुना चौदह, ये छोटी संख्या और ये बड़ी संख्या। और अगर एलसीएम पूछा तो तेईस तो होगा ही गुना तेरह गुना चौदह। बताओ एलसीएम पूछता, पूछ नहीं रहा है तो ये लिखते, छोटी संख्या पूछता नहीं पूछ रहा है तो ये लिखते। क्वेश्चन तो कह रहा है बड़ी संख्या बताओ, तो चौदह तिया बयालीस, चौदह दूना अट्ठाईस, चार बत्तीस, तीन सौ बाईस, ऑप्शन डी। एचसीएफ गुना तेरह पहली संख्या, एचसीएफ गुना चौदह दूसरी संख्या, बड़ा पूछे देखने के साथ तेईस गुना चौदह, कुछ नहीं लिखना है, तेईस गुना चौदह। छोटी संख्या पूछता तेईस गुना तेरह, कहता एलसीएम तो तेईस गुना तेरह गुना चौदह। तो बहुत डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस, अ, मैं कलेक्ट करके आपके लिए ला रहा हूं, जो एग्जाम में आ रहा है कि वहां आप एकदम चुटकी बजाते हुए देखते के साथ आंसर में टिक लगाओगे। ठीक है, मन लग रहा है? अगला क्वेश्चन देखें, ये पढ़िए, दो संख्याओं का एलसीएम और एचसीएफ का गुणनफल दिया हुआ है, एलसीएम गुना एचसीएफ चौबीस है और दोनों संख्या का अंतर दे दिया दो। तो बताइए ये तो ऑप्शन से बना सकते थे, कैसे बन जाता? आप लोग बनाओ, जल्दी करो, ऑप्शन से सोचो, मैं सेकेंड भर का टाइम दे रहा हूं। एचसीएफ और एलसीएम का गुणनफल चौबीस है, अगर आठ और छह लेते तो आठ छह का अड़तालीस हुआ, नहीं होगा। दो चार ले तो दो चौका आठ, नहीं होगा। आठ दस ले तो आठ दाई अस्सी, नहीं होगा। छह गुना चार ले तो छह चौका चौबीस हो गया, और दोनों का अंतर भी दो है, हो गया देखने के साथ। ऐसा नहीं कि हमको, आ, प्रोसेस वे में ही आगे बढ़े, option method is the best method.
अगला क्वेश्चन ध्यान देंगे। दो संख्याओं का एचसीएफ उनके एलसीएम का एक बटा पांच है। यदि दो संख्याओं का गुणनफल, देखो एचसीएफ कितना है, अगर हम एलसीएम मान लें, एलसीएम कितना एक्स, तो एचसीएफ होगा एक बटा पाँच है, मतलब एक्स बटा पाँच। क्वेश्चन कह रहा है दोनों संख्या का गुणनफल, देखो दोनों संख्याओं का गुणनफल, तो संख्या का गुणनफल क्या होता है, एचसीएफ गुना एलसीएम। तो एचसीएफ है कितना, एक्स बटा पाँच, एलसीएम कितना है एक्स, और ये बराबर कितना होगा सात सौ बीस। एक्स स्क्वायर बटा पाँच जो है इधर ले आए तो सात सौ बीस गुना पाँच होगा, यानी छत्तीस सौ होगा। तो एक्स बराबर क्या होगा, तो छत्तीस सौ का वर्गमूल साठ होगा, ये तो एक्स स्क्वायर था। अब क्वेश्चन कह रहा है क्या कि एचसीएफ है, एचसीएफ तो ये है, एचसीएफ कितना है, तो इसको लिख सकते हैं साठ बटा पाँच, यानी आंसर बारह, ऑप्शन बी। सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आने वाले हैं, एग्जाम में आ चुके हैं। जब हम पढ़ा दें उसके बाद बना करके देखो, चैप्टर में लगेगा कि हाँ आज तक कैसे पढ़ते थे और अब कैसे पढ़ रहे हैं। पढ़ने का ढंग बदलिए। अगला क्वेश्चन है, वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जो तीन सौ सत्तर और पाँच सौ बिरानवे को पूर्णतः विभाजित करे। हम लोग क्या जानते हैं कि दोनों का तीन सौ सत्तर का और पाँच सौ बिरानवे का कंटिन्यू डिवीजन करेंगे। देखो तो कंटिन्यू डिवीजन करेंगे तो इससे हमारा क्या निकल जाएगा, एचसीएफ निकलेगा। कितने बार में, एक बार में, दो, नौ से सात दो, पाँच से तीन दो। अब फिर इधर तीन सौ सत्तर आ जाएगा, फिर एक बार में घटा दो आठ, ये तो छः में से दो घटा चार, और तीन से दो एक। अब फिर यहाँ कौन आएगा, दो सौ बाईस, एक बार में बारह से आठ चार, ग्यारह से चार सात, कट गया चौहत्तर। फिर एक सौ अड़तालीस इधर आएगा, चौहत्तर दूना एक सौ अड़तालीस, आंसर चौहत्तर। टाइम लग गया हम लोग को। थिंक विदाउट इंक, बोलो मेरे साथ, थिंक विदाउट इंक। ऐसा रास्ता अपनाना है कि देखने के साथ क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, टाइम नहीं लगे। तो क्या आया था आपका एचसीएफ, क्या आया चौहत्तर। हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले दूसरे मेथड से देखते हैं। हम लोग क्या जानते हैं कि HCF से संख्या का अंतर भी कटता है, लिखा है तो डेफिनेशन में। तो संख्या का अंतर यानी पाँच सौ बिरानवे में से 370 घटा दो, ये दो दो दो, दो सौ बाईस आया। और तुरंत ऑप्शन में से देखो किस ऑप्शन से ये कटेगा। पचहत्तर से कटेगा क्या? लास्ट में पांच नहीं कटेगा। चौहत्तर चार से कटेगा क्या? कट सकता है, देख ले, तीन से तीन चौका बारह, तीन सत्ते इक्कीस और एक बाईस, तीन बार में कट गया चौहत्तर से, आंसर चौहत्तर। क्योंकि डिफरेंस, अगर डिफरेंस जो है HCF से कटेगा, हम इसको और इसको भाग देंगे तो टाइम लगता, और दो को भाग देना होता। कुछ लोग कहते हैं सर ऑप्शन मेथड से हम बना लेते, चौहत्तर से ये कटेगा, चौहत्तर से ये भी कटेगा, समय ज्यादा लगेगा। हम लोग क्या करेंगे, दोनों के अंतर को सीधा भाग देके देखा किससे कट रहा है, हो गया आंसर। ट्रिक समझ में आया? बहुत ही शानदार ट्रिक। धीरे धीरे अगर ऑप्शन पे भी कमांड होता जाए, जब बार बार आप रिवीजन करोगे तो सेकेंडों में क्वेश्चन बनना शुरू हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन देखिए, ये वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जो 312, 351 और 650 को पूर्णतः विभाजित करे। पहले तो बड़ी से बड़ी संख्या जो इन सबको काटे, काटने वाला जो चाकू है मतलब HCF है, यानी HCF निकालना है। दूसरा देखे कंटिन्यू डिवीजन मेथड से अगर हम आगे बढ़े तो टाइम लगेगा। डिवीजन मेथड लायक ये नहीं लग रहा, छोटी छोटी बहुत सारी संख्या हो तो डिवीजन मेथड से देते, तो ये दोनों मेथड छोड़ दिया। तो किस मेथड को अप्लाई करें? डिफरेंस मेथड को। किस मेथड को? डिफरेंस। तो डिफरेंस क्या होगा, बड़े वाले में से छोटे को, ये दो बड़ा वाला को ले लो, उसमें से तीन सौ इक्यावन घटा दो, दस में से एक घटा नौ, चौदह से पांच घटा नौ, ये बचा पांच, पांच से तीन दो। अब आपको ये देखना है कि किससे दो सौ निन्यानवे कटेगा। फिर से मिला लो, दस से एक नौ, ये चार से पांच नौ, पांच से तीन दो, दो सौ निन्यानवे। उनचालीस से भाग देंगे तो ग्यारह नवा निन्यानवे नहीं कटेगा। तेरह से भाग देखिए, देखो तेरह दूना छब्बीस, तीन पर नौ, तेरह तिया उनचालीस, तेरह से कट गया। देखो ना कितना आसान है, केवल उतना डिफरेंस निकालो, ऑप्शन से ट्राई मारो, हो गया। ऐसे निकालते तो कितना ज्यादा टाइम लगता वो भी देख लो, और ऑप्शन दिया रहेगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखें, वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जो 48, 168, 324 और 1400 को विभाजित करेगी? जो विभाजित करे एचसीएफ, विभाजित करे, मेरे साथ बोलो, विभाजित करने वाला, भाग देने वाला, काटने वाला एचसीएफ। ठीक है, तो सबसे बड़ा ले लो 1400, उसमें से 324 घटा दो, 10 से 4 6, 9 से 2 7, ये 0, ये 1, दस सौ छिहत्तर। छब्बीस से भाग दे रहे हैं, नहीं कटेगा। सोलह अट्ठे, सोलह छक छियानवे नहीं कटेगा। आठ से आठ नौ बहत्तर नहीं कटेगा। चार से कट जाएगा, आंसर चार। सोचो रे कितना बड़ा क्वेश्चन है। और थोड़ा घर पे इस तरीके से प्रैक्टिस करना है, चार ही ऑप्शन से ट्राई करना है, जिससे भी कटा, हमको बाकी देखना भी नहीं पड़ा। क्यों देखेंगे, इतना ही में से नन ऑफ दीज ऑप्शन नहीं रहता है, 99.9% चांस में नहीं रहता है, और अगर रहता है तो उसी का चांस बनता है। अगला क्वेश्चन, ये वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जिससे चौंतीस साठ तिरानवे अस्सी को भाग देने पर क्रमशः तेईस नौ और तेरह बचता है। पहले तो वह बड़ी संख्या जिससे इसको भाग देने पर, भाग देना है मतलब एचसीएफ है, और एचसीएफ के प्रश्न में पहले रिमाइंडर को घटा देते हैं, रिमाइंडर को संख्या में से घटा देते हैं। जिनको आ रहा समझ में बनाते जाओ। फिर प्राप्त संख्याओं का एचसीएफ, रिमाइंडर मतलब ज्यादा है तो ज्यादा तो हटा दो। तो देखें पहला शेषफल नौ है तो चौंतीस साठ से किसको घटाएंगे, नौ को, चौंतीस इक्यावन। और दूसरा है तिरानवे अस्सी, इसमें से किसको घटाना है, तेरह को। तो दस से तीन घटा सात, सात से घटा छः, ये तीन, तिरानवे सड़सठ। अब देखो दोनों का एचसीएफ निकालो, भाग विधि से निकाल सकते हो या दोनों का अंतर ले लो। नाइन थ्री सिक्स सेवन में से चौंतीस इक्यावन घटा दो, ये छः, ये एक, ये तेरह से चार घटा नौ और ये आठ से तीन पाँच, केवल पाँच नौ एक छः को ट्राई करेंगे किससे कट रहा है, या दोनों का एचसीएफ। तो यहाँ पे तीन दो बारह तिया छत्तीस, बारह नमा एक सौ आठ और तीन एक सौ ग्यारह, अब बारह चौका अड़तालीस, एक सौ चार सौ तिरानवे से कटेगा। ये किससे कट जाएगा? चार सौ तिरानवे से। कितने बार में? बारह बार में। तो आंसर हो गया ये। एक रास्ता ये है। दूसरा क्या था, अगर नहीं कॉन्फिडेंस बन रहा तो कंटिन्यू डिवीजन मेथड से इसको बना लो। क्लियर है? तो आज के क्लास को हम लोग यहीं रोकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग इसे शेयर करेंगे और क्लास मिस नहीं करना। जो लोग आज ज्वाइन किए हैं वो पिछले क्लास का वीडियो निकाल के देख लेना। साथ साथ मैंने नंबर सिस्टम का भी जो तीन वीडियो दिया है उसको प्रैक्टिस में रखना, ठीक है। Thank you.